तो आज से ऑलमोस्ट पाँच महीने पहले मैंने एक वीडियो अपने चैनल पे डाला था जिसका टाइटल था how to fix revenue at risk error और ads dot T X T file error in AdSense for blogger site. तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कुछ कुछ लोग हैं जिनका प्रॉब्लम इससे भी सॉल्व नहीं हुआ। जैसे यहाँ पे है कि यहाँ पे एक मंथ हो गया है दिखा रहा है और अभी भी उसका ये जो ads.txt का एरर है वो अभी भी ख़त्म नहीं हुआ। ये अनिल शिंदे भाई है, उनका बोल रहा है एक साल से ज़्यादा हो गया लेकिन अभी तक ये फिक्स नहीं कर पाए हैं। और भी बहुत सारे ऐसे कमेंट्स हैं। तो मैंने इन लोगों से पर्सनली जब बात किया तो मुझे पता चला है कि इन लोगों के पास क्या है कि custom domain है जो blogger पे होस्टेड है और उसके बाद उस पर AdSense का अप्रूवल इन्होंने ले लिया है। लेकिन दिक्कत इनको ये हो गया है कि अब जो ads.txt का जो एरर आ रहा है वो फिक्स ही नहीं हो पा रहा है। तो मैं स्टार्टिंग से बताता हूँ कि एक्चुअली इनके साथ प्रॉब्लम क्या हो रहा है। जनरली जितने भी custom domain वाले हैं जो blogger पे होस्टेड है उनके साथ ये दिक्कत हो क्यों रही है। सबसे पहले मैं बताता हूँ, कोई भी अगर आप ऑनलाइन जो डोमेन बेचते हैं वो वाले साइट से कहीं से भी आप डोमेन खरीदते हैं तो खरीदने के साथ साथ आपको क्या होता है कि एक डोमेन मिलता है जो स्टैंडर्ड होता है वो तो डब्ल्यू डब्ल्यू, जो जैसे कि मान लीजिए अनिल शिंदे भाई जो अभी मैंने कमेंट में दिखाया, उनका ये वाला जो वेबसाइट है, आप देख सकते हैं कि मैं इसको अगर ये करता हूँ तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है कि एच टी टी पी एस से शुरू हो रहा है और इसमें डब्ल्यू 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 डॉट लगा हुआ है। यानी कि अनिल शिंदे भाई ने जब भी ये डोमेन खरीदा होगा तो उनको ये डोमेन मिला होगा W W W dot Anil blogs dot in मिला होगा, ठीक है ना। तो ये वाला डोमेन उनको कोड आईडी से बोल रहे थे कि उन्होंने खरीदा है, परचेस किया है, तो कोई बात नहीं, खरीदा है, लेकिन उनके क्या है W W W dot Anil blogs dot com, sorry dot in उन्होंने ये डोमेन खरीदा है। तो उसको क्या क्या होगा, उन्होंने सिंपली सेटिंग्स में जो blogger का सेटिंग्स है वहाँ पे जाके उनको custom domain पे जाके उसको होस्ट कराया होगा, ठीक है ना। जैसे यहाँ पे custom domain का ऑप्शन है, तो अगर मैं यहाँ से इसको कॉपी करके पेस्ट करता हूँ तो आप देखना कि क्या होता है कि अगर मैं इसको पेस्ट करता हूँ यहाँ पे, अगर मैं इसमें से डब्ल्यू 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 हटा देता हूँ, जो ट्रिपल डब्ल्यू लिखा हुआ है उसको हटा देता हूँ, तब अगर ऐड करने की कोशिश कर रहा हूँ तो आप दिक्कत मैं बता रहा हूँ क्या हो रहा है कि ये सेव नहीं हो रहा है। यहाँ पे क्या दिखा रहा है कि आपका जो please add a top level domain, top level domain आपको ऐड करने बोल रहा है, जिसमें क्या है कि जो डब्ल्यू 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 डॉट से स्टार्ट होगा। तो अनिल शिंदे भाई ने क्या ही किया होगा, यहाँ पे सिंपली जो उनको डोमेन मिला वो यहाँ पे पेस्ट कर दिया होगा, या फिर वही डोमेन यहाँ पे डाले, यानी कि with W W W dot Anil blogs Anil blogs dot in, ठीक है। तो ये डाल के सिंपली उन्होंने सेव कर दिया होगा, ठीक है। सेव करने के बाद उनका अब आता है AdSense अप्रूवल के बाद। तो AdSense में क्या किया होगा उन्होंने, जब एड साइट पे क्लिक किया होगा तो यहाँ पे उन्होंने उसी आ, उसी डोमेन को यहाँ पे ऐड करने की कोशिश किया होगा। तो मैं भी उसको ही ट्राई कर रहा हूँ ऐड करने की। तो आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या दिखा रहा है, U R L must be valid top level domain, did you mean to enter. So यहाँ पे क्या है कि blogger कहता है कि टॉप लेवल डोमेन वो है जिसमें डब्ल्यू डब्ल्यू से डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट से स्टार्ट होता है, बट AdSense कह रहा है कि ये टॉप लेवल डोमेन है ही नहीं। तो यहाँ से मैं क्या कर रहा हूँ, डब्ल्यू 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 हटा दे रहा हूँ। उसके बाद मैं सेव करने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है ना, यानी कि ये बिना डब्ल्यू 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 के ही ये एक्सेप्ट करेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एच टी टी पी एस के साथ इसने ऐड कर लिया, यानी AdSense में ये ऐड हो गया। तो अनिल शिंदे भाई ने भी यही किया होगा, बाकी जितने भी कमेंट्स कर रहे थे उनको भी शायद इसी प्रोसीजर से गुजरना पड़ा होगा, क्योंकि दोनों में खुद का ही तालमेल सही नहीं है। blogger कहता है कि टॉप लेवल डोमेन वो है जिसमें डब्ल्यू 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 डॉट से स्टार्ट होता है, और AdSense कह रहा है कि बिना डब्ल्यू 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 वाले आपको जो डोमेन है वो यहाँ पे डालना है। डालने के लिए तो डाल दिया, दोनों में कोई दिक्कत नहीं है। अभी क्या है कि बिना डब्ल्यू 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 वाले पे ही अनिल शिंदे भाई और जितने भी नीचे कमेंट किए, आई थिंक उनको उसी पे अप्रूवल मिल गया है, ठीक है ना, बिना डब्ल्यू वाले का, ठीक है। अब अप्रूवल तो मिल गया, तो AdSense को क्या पता है कि जैसे अभी मैंने ये वाला ऐड किया तो इसमें क्या है, डब्ल्यू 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 नहीं है, ये मेरा नहीं है, मैं बस आपको दिखा रहा हूँ। AdSense के पास है ऐसा डोमेन जिसमें बिना डब्ल्यू डब्ल्यू का स्टार्ट हुआ है, बिना डब्ल्यू वाला स्टार्ट हुआ है, और जब ads dot T X T error कोई शो करता है तो क्या कर रहा है कि वो आप जब उसको फिक्स कर देते हैं, मैंने जो जो वीडियो यहाँ पे मैंने बताया उस वीडियो में बताया कि कैसे फिक्स करना है। तो इस तरीके से आप जब ये सब कर लेते हैं, जहाँ पे जो इसमें जो भी प्रोसीजर बताया उसके बाद कर लेते हैं, तो जब आप अपना ads टेक्स्ट यहाँ पे डाल देते हैं blogger में आके, तो एक्चुअली blogger AdSense क्या करता है, क्राउल करता है इस वाले यूआरएल को। तो देखो मैं आपको दिखा रहा हूँ कि ये वाला जो यूआरएल है इसमें आप देख सकते हैं कि AdSense में कौन सा है, मैंने बिना डब्लू वाला ऐड किया है। तो मैं देखो मैंने बिना डब्लू वाले जो यहाँ पे देखो यहाँ पे डब्लू डब्लू नहीं है, ठीक है ना। तो यहाँ पे बिना डब्लू वाला पे जब मैं ads dot T X T ads dot T X T extension add करके मैं जब सर्च करता हूँ तो ये पेज ही नहीं खुलता, क्योंकि blogger पे तो हमने होस्ट किया है डब्लू वाला, डब्लू वाला जिसमें डब्लू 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 लिखा हुआ था, और जो गूगल AdSense है वो क्राउल कर रहा है आपका, वो क्राउल कर रहा है बिना डब्लू वाले को, तो उसको ads dot T X T file मिलेगा कहाँ से, मिलेगा ही नहीं, क्योंकि वो गलत यूआरएल को क्राउल कर रहा है, ठीक है ना। और जब मैंने इसी यूआरएल पे देखिए आप यहाँ पे डब्ल्यू डब्ल्यू मैंने लगा दिया, यानी कि जो ओरिजिनल डोमेन जो blogger में होस्टेड है डब्ल्यू वाला पे, उसको जब उसमें जब ads dot T X T लिख के आप सर्च करते हैं या फिर एंटर हिट करते हैं तो आपको देख ही सकते हैं ये अनिल सिद्धने भाई का जो ads dot T X T file है वो यहाँ पे शो कर रहा है। यानी कि एक्चुअली जो AdSense है वो चाहता है ये वाला पेज उसको खोल के मिले जब वो क्राउल करे, तब जाके ही वो ads dot T X T file को जो एरर शो कर रहा है उसको फिक्स कर पाएगा। बट AdSense के पास तो ये वाला यूआरएल ही नहीं है, उसके पास है बिना डब्लू वाला। तो जब भी वो क्रॉल कर रहा है, चाहे AdSense का जो भी बॉट है वो जब भी क्रॉल करता है उसको क्या होता है, एक ऐसा पेज मिलता है, नो, नॉट रीचेबल वाला पेज आता है, कांट रीच का पेज आ जाता है। तो ये क्या है, यही इशू क्रिएट कर रहा है और जिनकी वजह से क्या है कि उनका ads.txt जो एरर है वो फिक्स ही नहीं हो पा रहा है। इसको सॉल्व करने के लिए आपको करना क्या होगा, देखिए यहाँ पे ऐड करने का तो कोई ऑप्शन ही नहीं है, डब्ल्यू डब्ल्यू से आप ऐड ही नहीं कर सकते। तो आप क्या कर सकते हैं कि आप अपना जो यहाँ पे बिना डब्ल्यू वाला ऐड किया है उस सौ डिटेल्स में जाके यहाँ पे आप ऐड सब डोमेन में जाके जो डब्ल्यू डब्ल्यू वाला आपका जो वेबसाइट था उसको भी आप ऐड करके रख दीजिए, ठीक है ना। तो इससे क्या होगा कि एटलीस्ट ब्लॉग AdSense को भी पता होगा कि ये जो डब्ल्यू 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 वाला जो है वो और बिना डब्ल्यू वाला जो आपका डोमेन है दोनों आपका ही है। बाकी का प्रोसीजर मैंने इस वीडियो में बता दिया है। अगर इसके बाद भी अगर आपका एरर फिक्स नहीं हो रहा है तो आपको करना क्या है, एक्चुअली AdSense क्या कर रहा है, इस वाले लिंक इसको क्रॉल कर रहा है ना, तो इसको आपको कॉपी कर लेना है बिना डब्ल्यू वाले को। उसके बाद आपको क्या करना है, इसको रीडायरेक्ट कर देना है डब्ल्यू डब्ल्यू वाले पे। तो यहाँ पे आपको कस्टम रीडायरेक्ट्स मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, फ्रॉम के जगह पे आपको डालना है, हाँ बिना डब्ल्यू वाला वेबसाइट है, टू में आपको डालना है जो लिंक आपका काम कर रहा है, यानी कि डब्ल्यू डब्ल्यू वाला। तो डब्ल्यू डब्ल्यू जो स्टार्ट हुआ है उसको यहाँ से आपको कॉपी कर लेना है, मैंने कट ही कर दिया, यहाँ पे आपको पेस्ट कर देना है। उसके बाद आपको इसको सेव कर देना है, ओके कर लेना है। तो इससे क्या होगा कि जब भी गूगल का जो या फिर AdSense का जो बोट है वो जब भी क्रॉल करेगा आपके इस वाले लिंक को, तो क्या होगा, इनडायरेक्टली वो इस लिंक पे पहुंच जाएगा और उसको क्या होगा, ads.txt file मिल जाएगा। तो पॉसिबिलिटी ये है कि ads.txt जो एरर आपका शो कर रहा था वो जल्द ही फिक्स कर दिया जाएगा।